Hello everyone, class twelfth CBSE Hindi. Dear student, आपका लेसन वन कंप्लीट हो गया भक्तिन। आज मैं उसके कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको करा रही हूँ, ठीक है? इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको समझा रही हूँ, उसके बाद आप ये आंसर अपनी नोटबुक में करना, इसकी पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूँगी, ठीक है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी? भक्तिन को यह नाम किसने और क्यों दिया? देखिए, भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? लक्ष्मी था, है ना? और भक्तिन को यह नाम, भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी और भक्तिन को यह नाम किसने और क्यों दिया था? देखिए, उसका वास्तविक नाम तो क्या था? लक्ष्मी, लेकिन उसका फिर बाद में नाम क्या पड़ गया? भक्तिन। भक्तिन नाम उसे किसने दिया और क्यों दिया, और वो अपना वास्तविक नाम क्यों छुपाती थी? देखिए, भक्तिन का वास्तविक नाम जो था वो क्या था? लक्ष्मी था। लक्ष्मी धन संपत्ति और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। भक्तिन को अपने नाम का विरोधाभास लेकर जीना पड़ रहा था। अपने नाम का विरोधाभास लेकर जीना पड़ रहा था, अर्थात लक्ष्मी धन का प्रतीक, लेकिन भक्तिन की घर की स्थिति इतनी खराब हो गई थी, इतनी दयनीय हो गई थी कि वह नहीं चाहती थी कि लोग उसकी दशा को देखकर उसके समृद्धि सूचक नाम को लेकर उस पर व्यंग करें। नाम तो है लक्ष्मी और इसकी स्थिति देखो कितनी दयनीय है। पैसे की कितनी कमी हो गई थी लक्ष्मी के पास, कितनी स्थिति खराब हो गई थी, जिसके कारण उसे शहर में जाना पड़ा काम की तलाश के लिए। और काम की तलाश के लिए वो कहाँ जाती है? महादेवी वर्मा से मिलती है। तो इसलिए लक्ष्मी अपना वास्तविक नाम लोगों से छिपाती थी। <clears throat> भक्तिन गांव के प्रसिद्ध एक अहीर सूरमा की इकलौती बेटी थी। एक सम्राट परिवार में जन्म लेने के कारण संभवतः उसके पिता ने उसका यह उसका यह नाम दिया था। नाम पिता ने रखा होगा क्योंकि अच्छे परिवार से थी, पिता ने उसका ये नाम रखा होगा। ठीक है, समझ आया आंसर आपको कि भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी? क्योंकि वह अपने वास्तविक नाम का विरोधाभास लेकर उसे जीना पड़ रहा था। अर्थात लक्ष्मी जो उसका बचपन का नाम क्या था? उसका वास्तविक नाम था लक्ष्मी, लेकिन उसकी स्थिति काफ़ी दयनीय हो गई थी। वह नहीं चाहती थी कि लोग उसकी दशा को देखकर उसकी समृद्धि सूचक नाम को लेकर उस पर व्यंग करें, इसलिए वह अपना वास्तविक नाम छुपाती थी। ठीक है, और उसका ये भक्तिन नाम किसने रख, लक्ष्मी नाम तो उसके पिता ने रखा, लेकिन भक्तिन नाम अगर क्वेश्चन में आ सकता है, लक्ष्मी को भक्तिन नाम किसने दिया? किसने दिया था भक्तिन नाम?
महादेवी वर्मा ने। क्यों दिया था? जब वो पहली बार उसे जाकर मिली तो उसके बाह्य व्यक्तित्व को देखकर महादेवी वर्मा ने देखा, गले में कंठी माला, तुलसी की माला और बाह्य व्यक्तित्व को देखकर महादेवी वर्मा के मुंह से तुरंत निकला, भक्तिन हो क्या? तो तभी से उसका नाम क्या पड़ गया? भक्तिन। लेकिन वास्तविक नाम उसका क्या था? लक्ष्मी। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, <clears throat> तो कन्या रत्न पैदा करने पर भक्तिन पुत्र महिमा से अंधी अपनी जिठानियों द्वारा घृणा व उपेक्षा का शिकार बनी। ऐसी घटनाओं से ही अक्सर यह धारणा चलती है कि स्त्री ही स्त्री की दुश्मन होती है। क्या इससे आप सहमत हैं? देखिए क्वेश्चन एक बार और समझो, क्वेश्चन को अच्छे से समझ लोगे तो आंसर लिखने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दो कन्या रत्न पैदा करने पर भक्तिन पुत्र महिमा में अंधी अपनी जिठानियों द्वारा घृणा व उपेक्षा का शिकार बनी। ऐसी घटनाओं से अक्सर यह धारणा पता चलती है कि स्त्री ही स्त्री की दुश्मन होती है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? हम इस कथन से पूरी तरह से सहमत हैं कि स्त्री ही स्त्री की दुश्मन होती है, स्त्री ही स्त्री की उपेक्षा करती है। देखिए भक्तिन का जब विवाह हुआ था लक्ष्मी का, तो जिठानी के भी बेटे थे, सास के भी बेटे, और ये छोटी छोटी बहू थी और इसके घर में तीन पुत्रियां हो जाती हैं, ठीक है। और पुत्रियों के साथ घर में भेदभाव किया जाता है। उन्हें ये लगता था कि हमारे तो बेटे हैं और इसकी बेटी है, और बेटियों के साथ भेदभाव किया जाता था। देखिए पुरुष प्रधान समाज में जहाँ पुरुष की को स्त्रियों की अपेक्षा अधिक महत्व दिया जाता है, पुरुष प्रधान समाज में भक्तिन का दो कन्याओं को जन्म देना किसी अभिशाप से कम नहीं था। ये उस समय पहले की बात है। वर्तमान समय में तो स्त्रियों की स्थिति जो है, लड़कियां लड़कों से कहीं ज़्यादा उन्हें सम्मान दिया जाता है। ये पहले के समय की बात है जब लड़कियों का जन्म होना अभिशाप माना जाता था। यद्यपि भक्तिन का इसमें कोई दोष नहीं था। देखिए इसमें भक्तिन का क्या दोष कि उसकी दो पुत्रियां हो गई, परंतु पुत्र महिमा में अंधी उसकी जेठानियों ने उसके साथ उपेक्षित व घृणित व्यवहार किया। परिवार में जेठानियाँ भक्तिन के साथ और भक्तिन की बेटियों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करती थी, भेदभाव करती थी। कन्याओं को जन्म देने के कारण उसके साथ नौकरानी जैसा व्यवहार दया की मूर्ति स्त्री जाति द्वारा शोभा नहीं देता। ऐसी स्थिति में एक स्त्री दूसरी स्त्री द्वारा ही इतनी प्रताड़ित की जाती है कि उस पर पुरुष हिंसा का प्रभाव कमतर लगने लगता है। देखिए, इस बात से क्या बताया गया है कि स्त्री ही स्त्री की उपेक्षा करती है, स्त्री ही स्त्री की दुश्मन है। अब इसमें भक्तिन का क्या कसूर था कि उसकी बेटियाँ हो गई और जिठानी के सास के बेटे थे। घर में जिठानी की भक्तिन की बेटियों के साथ भेदभाव किया जाता था, भक्तिन के साथ नौकरानियों जैसा व्यवहार किया जाता था, घर का सारा काम भक्तिन से कराया जाता था। उसकी बेटियाँ दिन भर काम करती और दूध, मलाई, मट्ठा ये सब खाने को किसको मिलता था? जिठानी के बेटों को। और भक्तिन की बेटियों को खाने के लिए चने और घुघरी ही चबाने को मिलती थी। और उसके बावजूद भी जिठानियाँ भक्तिन के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करती थी। हम इस धारणा से पूर्ण रूप से सहमत हैं। पूछा ना क्वेश्चन में कि क्या आप इस मत से सहमत हैं? हम इस धारणा से पूर्ण रूप से सहमत हैं कि सामाजिक रीति रिवाजों की आड़ में स्त्री ही स्त्री की दुश्मन हो जाती है। यहाँ तक कि शिक्षित स्त्री भी अछूती नहीं है। शिक्षित स्त्री भी अछूती नहीं, अर्थात पढ़ी लिखी स्त्रियाँ भी इस तरह का व्यवहार करने लग जाती हैं। और इस धारणा के मूल में हमारा सामाजिक ताना बाना तथा पुरुष प्रधानता की भावना है कि हमारा जो समाज है वो पुरुष प्रधान समाज है। लड़कियों की अपेक्षा पुरुषों को ज़्यादा मान सम्मान और महत्व दिया जाता है। पुरुष प्रधान समाज जहाँ होता है वहाँ महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता। तो हम इस बात से पूरी तरह से सहमत हैं, ठीक है, कि स्त्री स्त्री की दुश्मन है। हो गए दो क्वेश्चन आपके समझ आ गए। Next question number third, third question है अपना, भक्तिन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपा जाना एक दुर्घटना भर नहीं बल्कि विवाह के संदर्भ में स्त्री के मानव अधिकार को कुचलते रहने की सदियों से चली आ रही सामाजिक परंपरा का प्रतीक है। कैसे? दोबारा क्वेश्चन समझो। भक्तिन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपा जाना एक दुर्घटना भर नहीं बल्कि विवाह के संदर्भ में स्त्री के मानव अधिकार को कुचलते रहने की सदियों से चली आ रही सामाजिक परंपरा का प्रतीक है। कैसे? देखिए, पाठ में आपको ये बात समझाई मैंने कि किस तरीके से भक्तिन की बेटी का ज़बरदस्ती भक्तिन के <clears throat> साल भक्तिन के जिठानी के लड़के के साले के साथ किस तरीके से ज़बरदस्ती पंचायत विवाह करा देती है। ये तो उनकी एक चाल थी और उस चाल में वो सफल भी हो जाते हैं। सिर्फ ये चाल किस कारण से चली थी? भक्तिन की प्रॉपर्टी को, ज़मीन जायदाद को हड़पने के लिए, उसके पैसे को लेने के लिए। देखिए, प्राचीन समाज में नारी सम्मानजनक स्थिति थी। प्राचीन समाज में जब नारी की जो स्थिति थी वो बहुत ज़्यादा सम्मानजनक थी। वह स्वयंवर के द्वारा अपना वर चुनती थी। आप देखिए, स्वयंवर रचा जाता था, जैसे सीता के विवाह के समय राजा जनक ने स्वयंवर रचा, ठीक है, द्रौपदी के विवाह के समय स्वयंवर रचा गया। परंतु मध्यकालीन समाज में उसकी स्थिति में परिवर्तन आया। उसे घर की चार दीवारी के भीतर कैद कर दिया गया। किसे? लड़कियों को। पुरुष की अपेक्षा उसके अधिकार सीमित कर दिए गए। महिलाओं को मध्यकालीन युग में घर में ही कैद करके रखा जाने लगा, उस पर बहुत ज़्यादा बंदिशें लगा दी गई। पुरुष प्रधान समाज होने के कारण पुरुषों <clears throat> महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को उनके अधिकार सीमित कर दिए गए। इस प्रकार पुरुष प्रधान समाज ने उसे एक वस्तु के रूप में स्थापित कर दिया गया। विवाह जैसी सामाजिक रीति में भी उसकी भूमिका गौण हो गई कि उससे कोई पूछना भी नहीं कि उसे ये वर पसंद है या नहीं। बस ज़बरदस्ती महिला को एक, लड़की को एक सिर्फ वस्तु माना जाता था। ठीक है, जैसे वस्तु को हम खरीदने बाजार में जाते हैं तो वस्तु नहीं बोलती, ना उसका मोल भाव खुद करती है, लेने वाला और देने वाला ही उस पर वार्तालाप करता रहता है। इसी तरह समाज में भी यही होता है कि लड़की के विवाह के समय, ये मध्यकालीन समाज के समय की बात की जा रही है कि उस समय लड़की से कुछ नहीं पूछा जाता था और पुरुष प्रधान समाज में पुरुषों को ज़्यादा महत्व दिया जाता था और उनकी, उसकी भूमिका गौण हो गई थी, अर्थात उसे कोई महत्व नहीं दिया जाता था। भक्तिन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपना पंचायत के पुरुष सदस्यों की मनमानी का ही परिणाम था। इस तरह भक्तिन की बेटी के साथ वही हुआ जो नारी जाति के साथ सदियों से होता आ रहा है। भक्तिन की बेटी के साथ भी वही हुआ जो सदियों से नारी जाति के साथ होता आ रहा है, क्योंकि नारियों की स्थिति पूजनीय नहीं थी, सम्माननीय नहीं थी। ठीक है, पुरुष प्रधान समाज था, पुरुषों को ज़्यादा महत्व दिया जाता था और भक्तिन की बेटी का ज़बरदस्ती पंचायत ने फैसला किया और उसके जिठानी के, भक्तिन की जिठानी के बेटे के साले के साथ ज़बरदस्ती ना चाहते हुए भी भक्तिन का विवाह करा दिया जाता है।
तीन क्वेश्चन हो गए आपके। Next fourth question, very important question. Bhaktin अच्छी है यह कहना कठिन होगा क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं। लेखिका ने ऐसा क्यों कहा होगा? लेखिका कौन थी इस पाठ की? महादेवी वर्मा। क्वेश्चन को समझिए, भक्तिन अच्छी है यह कहना कठिन होगा क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं। लेखिका ने ऐसा क्यों कहा होगा? लेखिका महादेवी वर्मा ने भक्तिन के लिए ऐसा क्यों कहा होगा कि भक्तिन अच्छी है यह कहना कठिन होगा क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं है। सर्वगुण समता एक दुर्लभ गुण है कि किसी के अंदर सारे गुण हों, ये एक दुर्लभ गुण है। हर व्यक्ति में कोई ना कोई दुर्गुण होता ही है। भक्तिन भी इसमें अछूती नहीं थी। लेखिका कह रही है भक्तिन भी इससे अछूती नहीं थी। सेवा भाव में हनुमान को पीछे छोड़ती थी। जैसे हनुमान जी भगवान राम की सेवा करते थे, भक्ति करते थे, ऐसे ही जो भक्तिन थी वो अपनी स्वामिनी महादेवी वर्मा की भक्ति इस तरीके से करती थी, सेवा इस तरीके से करती थी कि वो हनुमान को भी पीछे छोड़ती थी। घरेलू कार्यों में काफ़ी दक्ष थी और शिष्टाचार उसके व्यवहार में चार चांद लगाता था। शिष्टाचार भी अधिक था उसके अंदर, घरेलू कार्यों में भी दक्ष थी, परंतु इतने सद्गुण के होते हुए भी उसमें कई अवगुण भी देखे जा सकते थे। लेखिका ने कहा कि भक्तिन के अंदर इतने सारे शिष्टाचार, स्वामी भक्तिनी, भक्ति की भावना, हनुमान को भी वो पीछे छोड़ती थी, ठीक है, घरेलू कार्यों में दक्ष थी। इन सारे सद्गुणों के, सद्गुण अच्छे गुणों के होते हुए भी कई अवगुण भी भक्तिन में देखे थे। वह अनजाने में ही असत्याचरण कर बैठती थी। लेखिका क्या कह रही है? अनजाने में भी असत्याचरण कर बैठती थी। रुपए पैसे भी वे एक जगह एकत्रित करती थी जिनकी जानकारी लेखिका को भी नहीं थी। किसी को भी अपने आधे अधूरे ज्ञान के बल पर शास्त्रार्थ की चुनौती देना भी भक्तिन से अछूता न था। उपयुक्त कथनों के आधार पर ही संभवतः लेखिका ने भक्तिन के विषय में उक्त टिप्पणी की होगी कि लेखिका में गुण तो बहुत अधिक हैं, लेकिन गुणों के साथ साथ कुछ दुर्गुण भी थे उसके अंदर। तो लेखिका ने बताया घर में पैसे इधर उधर उठाकर एक जगह रख देती थी, लेखिका को बताती नहीं थी। पूर्ण ज्ञान ना होने पर भी, शास्त्रों का पूर्ण ज्ञान ना होने पर भी सामने वाले को चैलेंज कर लेती थी, चुनौती दे देती थी, ठीक है। तो ऐसी कई बातें इस पाठ में आई जिनके कारण लेखिका महादेवी वर्मा ने भक्तिन के लिए यह टिप्पणी की होगी कि भक्तिन अच्छी है यह कहना बहुत कठिन होगा, क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं। समझ आया? चार क्वेश्चन हो गए। Next question number fifth. Fifth question है आपका, भक्तिन द्वारा शास्त्र के प्रश्न को सुविधा से सुलझा लेने का क्या उदाहरण लेखिका ने दिया है? शास्त्र का प्रश्न भी भक्तिन अपनी सुविधा के अनुसार सुलझा लेती थी। लेखिका ने बताया कि शास्त्र सम्मत कोई भी प्रश्न होता था, उसे भी भक्तिन अपनी सुविधा के अनुसार सुलझा लेती थी। जब एक बार लेखिका ने उसके सिर मुंडाने पर ऐतराज जताया, एक बार लेखिका ने उसे कहा कि मुझे अच्छा नहीं लगता कि औरतें अपना सिर मुंडवाएं। लेखिका ने ऐतराज जताया तो भक्तिन ने शास्त्र की आड़ में इसे उचित ठहराया, शास्त्र सम्मत बात कही और शास्त्र में जाकर उसे कहती है, शास्त्र की बात कही कि ये उचित है। <clears throat> लेखिका भी कहाँ शांत बैठने वाली थी, उसने पूछ ही लिया <clears throat> कि बताओ तो जरा कि शास्त्र में क्या लिखा है। इस पर भक्तिन ने बिना देरी किए उत्तर दिया, तीरथ गए मुडाए सिद्ध। लेखिका भी शास्त्र के इस रहस्यमयी सूत्र को सुनकर हैरान रह गई। भक्तिन शास्त्र के प्रश्न को सुविधा से सुलझाने में सफल रही। ठीक है, क्वेश्चन था अपना, भक्तिन द्वारा शास्त्र के प्रश्न को सुविधा से सुलझा लेने का क्या उदाहरण लेखिका ने दिया। देखिए, जब लेखिका ने भक्तिन को कहा कि सिर मुंडाना स्त्रियों का मुझे अच्छा नहीं लगता, तब उसने शास्त्र सम्मत बात कही। ठीक है, तीरथ गए मुडाए सिद्ध, तो शास्त्र सम के इस रहस्यमयी सूत्र को सुनकर लेखिका हैरान रह गई। भक्तिन शास्त्र के प्रश्न को भी सुविधा से सुलझाने में सफल रही। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है, भक्तिन के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती कैसे हो गई? देखिए, महादेवी जो थी वो शहरी महिला थी, शहर के परिवेश में रहती थी, शहरी खान पान, वेशभूषा, शहर के लोगों की तरह उनका जीवन था। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन है अपना, भक्तिन के आ जाने पर महादेवी अधिक देहाती कैसे हो गई? महादेवी अधिक देहाती कैसे हो गई? देखिए, भक्तिन गांव की महिला थी, काम की तलाश में शहर जाती है। शहर में किसके घर जाके काम करती है?
महादेवी वर्मा के, ठीक है, लेखिका के घर। लेखिका शहर में रहती थी, ये गाँव में रहती थी। देखिए, भक्तिन के जाने से महादेवी भी देहाती हो गई। कैसे? महादेवी बचपन में शहरी वातावरण में पली, उसे देहाती रीति रिवाज, खान पान आदि का ज्ञान कम ही था कि ग्रामीण जीवन में कैसा लोगों का खान पान होता है, कैसी वेशभूषा होती है, उसे इतना ज्ञान नहीं था। भक्तिन के व्यवहार से देहातीपन झलकता था। भक्तिन का जो व्यवहार था उससे पूरा देहातीपन झलकता था। वह खान पान के तरीके से महादेवी को प्रभावित कर देती थी। अक्सर अपनी देहाती भाषा में ही अपना पक्ष रखती थी। जब भी वो अपनी स्वामी से बात, स्वामिनी से बात करती, अर्थात अपनी मालकिन से बात करती, देहाती भाषा में ही बात करती थी। महादेवी चाहती थी कि भक्तिन के व्यवहार, बोलचाल के तरीके में परिवर्तन आ जाए। इसके लिए वह जितना प्रयत्न करती थी उतना ही वह भक्तिन के प्रभाव में आकर देहाती होती जा रही थी। जितना महादेवी वर्मा चाहती थी कि भक्तिन अपने आप को बदले, लेकिन उसने अपने आप को शहरी परिवेश के अनुसार बिल्कुल भी नहीं डाला। यहाँ तक कि शहर में रहते हुए उसने कभी एक शहरी रसगुल्ला तक नहीं खाया और कभी जी करके नहीं बोलती थी। उसी के प्रभाव में लेखिका अपनी असुविधाएँ छिपाने लगी। अतः कहा जा सकता है कि भक्तिन को बदलना असंभव था, बल्कि वह स्वयं ही दूसरों को बदल देती थी। लेखिका क्या कह रही है? भक्तिन को बदलना असंभव कार्य था, बल्कि वो स्वयं ही दूसरों को बदल देती है। दूसरों को बदल देती है कैसे? लेखिका के घर जब वो काम करने के लिए आती है, बिल्कुल देहाती महिला होती है और लेखिका को भी बिल्कुल देहाती बना देती है। कैसे देहाती बना देती है? खान पान, वेशभूषा से, बोल चाल से। जब वो गांव की तरह मोटी मोटी रोटियां बनाती है, दाल भात बनाती है, गुड़ घी शक्कर घी खाने में उसे देती है, तो फिर भी देखिए लेखिका उसे ज़्यादा कुछ नहीं कह पाती, क्योंकि उनका रिश्ता इस तरीके का बन जाता है, इतना अधिक दोनों में अपनापन हो जाता है कि चाहते हुए भी लेखिका भक्तिन को कुछ नहीं कह सकती थी। और भक्तिन जो थी वो लेखिका के घर ऐसे रहती थी जैसे वो उसका स्वयं का घर हो, अपना घर हो, अपना घर समझ कर रहती थी और लेखिका की बहुत देखभाल करती थी, सेवा करती थी। जब वो रात को बैठ के रचनाएं लिखती थी तो ये पढ़ी लिखी ना होने के बावजूद भी रात रात भर उसके पास बैठी रहती थी कि उन्हें कहीं किसी काम किसी भी कार्य में उसे कोई असुविधा ना हो। ज़रा वो कलम रखती तो वो स्याही उठा के ले आती, पन्ना बदलती तो पूछ लेती कौन सी फ़ाइल चाहिए। रात रात भर उन्हें पीने के लिए कभी पानी, कभी शरबत, कभी चाय बना कर देती थी और इसलिए बैठी रहती थी कि कहीं अकेले कार्य करते करते इन्हें नींद ना आए तो वो भी पास में जगी रहती थी कि ठीक है, उनसे संबंधित कार्य नहीं कर सकती थी, लेकिन ये बाकी सारे कार्य उनके करती थी। लेकिन उसे कोई भी बदल नहीं सकता था, उसे बदलना असंभव था। अर्थात वो जैसी देहाती थी, देहाती ही भाषा में बात करती थी, खान पान भी उसका देहाती था, पहनावा भी देहाती था। उसने शहरी जीवन में आकर उसके ऊपर शहरी परिवेश का तनिक भी असर नहीं हुआ, बल्कि उसने लेखिका को भी देहाती बना दिया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें मैं आपको ये एक क्वेश्चन समझाऊंगी क्योंकि ये ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आलो आंधारी की नायिका और लेखिका बेबी हालदार और भक्तिन के व्यक्तित्व में क्या समानता देखने को मिलती है? आलो अंधारी की नायिका और लेखिका बेबी हालदार तथा भक्तिन के व्यक्तित्व की समानताएं बताइए कि इन तीनों में के व्यक्तित्व में कौन कौन सी समानताएं हैं जो इन तीनों में मिलती हैं। देखिए, दोनों अपने अपने मालिक के प्रति पूर्ण समर्पित भाव भावना रखती हैं। ठीक है, दोनों अपने अपने मालिक के प्रति पूर्ण समर्पित भावना रखती हैं। दोनों को अपने मालिक की सेवा का सानिध्य प्राप्त हुआ। बेबी हालदार को तातुश का और भक्तिन को महादेवी वर्मा का। दोनों के ही मालिक सरल हृदय, आत्मीयता की भावना से पूर्ण तथा दुख दर्द को समझने वाले थे, चाहे वो भक्तिन थी चाहे वो तातुश थी। दोनों का जीवन अत्यंत दुखी एवं अपेक्षित था। भक्तिन अपनी सास, जिठानियों एवं पंचायत की उपेक्षा का शिकार थी और बेबी हालदार अपने भाई भाभियों की उपेक्षा का शिकार थी। दोनों का चरित्र अत्यंत पवित्र था। दोनों नौकर होते हुए भी प्रति प्रतिभावान महिलाएं थी। बेबी हालदार लेखिका के रूप में समाज के सामने आई और भक्ति भक्तिन अनपढ़ होने के कारण कितनी दंत कथाओं को प्राय महादेवी वर्मा को सुनाया करती थी। अनपढ़ होते हुए भी वो कितनी कथाएं महादेवी वर्मा को सुनाया करती थी। तो देखिए, दोनों ही नायिकाओं के लेखिका ने बताया कि दोनों के ही व्यक्तित्व में ये ये समानताएं थी। ठीक है, समझ आ गया? तो ये आपके इसके क्वेश्चन आंसर हो गए। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको बाद में कराऊंगी, ठीक है, नोट करा दूंगी और इन आंसर्स की भी पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगी। इस वीडियो को ध्यान से सुनना, कोई भी क्वेश्चन समझ ना आए, कोई डाउट हो तो अपने डाउट को ज़रूर क्लियर करना। ठीक है बेटा, थैंक यू.